Shiba Inu जितनी हम उम्मीद करते हैं लेकिन यार कोइन उतना ही नीचे की तरफ चले जाता है। ऐसे में सबके मन में संशय पैदा होता है कि बेसिकली Shiba Inu के साथ चल क्या रहा है और बेसिकली क्या यार हमें आगे कुछ दूसरा डिसीजन या फिर दूसरे कॉइन की तरफ मूव करना चाहिए, क्योंकि यार सबके मन में लाजमी सवाल आना चाहिए, क्योंकि जिस टाइप से Shiba Inu नए साल में गिरा है वो यार अनएक्सपेक्टेड है, क्योंकि किसी ने उम्मीद नहीं की थी Shiba Inu last seven days में ट्वेल्व परसेंट के आसपास नीचे डाउन हो चुका है। तो ऐसे में यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल यही है कि बेसिकली आगे क्या करना चाहिए। इस वीडियो को देखने के बाद एक डायरेक्शन शायद आपको क्लियर हो जाए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों के ऊपर मैंने भी रिसर्च की है, उसके आधार पर ये वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ। यहाँ पर क्लियर आपको फंडा मालूम पड़ेगा। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करो। अगर आप ऐसे ही डाउन जब कोइन होता है और आप घबराने लग जाते हैं, डर पैदा हो जाता है, तो ये चैनल आपकी बहुत ज़्यादा मदद करेगा। डेली दो वीडियो Shiba Inu के आते हैं जो कि आपको नई नई लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट और प्राइस कहाँ तक जा सकता है उसके ऊपर बताते हैं। मैंने पहले ही कह दिया था कि Shiba Inu लास्ट जैसे ही स्टार्ट होगा डाउन जाएगा, और वही हुआ। एक तारीख या हम कहें इकतीस अट्ठाईस से ही ये डाउनफॉल लगभग चल रहा है। अगर आप देखें तो मैंने कहा था कि कुसामा ने बिग अनाउंसमेंट किया है, उसके बाद यहाँ से डाउन नीचे जाएगा। तो अगर आप देखेंगे तो तेईस, चौबीस, पच्चीस और यहीं से अगर आप देखेंगे तो मार्केट रेगुलर बेस पर डाउन हुआ है। भले आप उसको नोटिस नहीं कर रहे, लेकिन अगर देखेंगे तो पच्चीस छब्बीस क्रिसमस के बाद से डाउन हुआ है, जो कि मैंने पहले ही संकेत आपको दिया था। चैनल को सब्सक्राइब इसीलिए बोल रहा हूँ। खैर, यहाँ पर सबसे पहले न्यूज की तरफ हम बढ़ते हैं, जहाँ पर एक न्यूज मार्केट में चल रही है, जहाँ पर एक बूस्ट Shiba Inu में आ सकता है अगर ये चीज़ हो जाती है तो। वो मेजर पॉइंट्स क्या है उसके ऊपर भी डिस्कस करेंगे, और साथ ही Shiba Inu ये क्यों गिर रहा है बेसिकली, और अब हमें क्या करना चाहिए, क्या एग्जिट ले लूँ, क्या बाहर चले जाओ। ऐसे कई सवाल मेरे कमेंट बॉक्स में आ रहे हैं, तो आप लोगों को मैं बता दूं कि बाहर लेने बाहर होने की कोई आवश्यकता नहीं है। पहली बात तो देखिए, ये एक मौका है आप लोगों के लिए कि एक बूस्ट, एक बड़ी रैली वन डॉलर की दिशा में Shiba Inu के जाने की दिशा में एक बड़ी बूस्ट यहाँ पर आपको मिलेगा और एक बड़ा मौका आपके हाथ में लगा है। यहाँ पर एक डाउनफॉल आया है, एक मौका है बाइंग करने के लिए, क्योंकि यार आप देखोगे कि कुछ महीनों में और कुछ दिनों में एक बड़ा बूस्ट Shiba Inu में आएगा। क्यों? क्योंकि इसके पीछे दो रीज़न मैं आपको बता रहा हूँ। एक तो है बड़ी बिटकॉइन की ईटीएफ स्पॉट का, स्पॉट ईटीएफ का अप्रूवल इस हफ्ते या अगले हफ्ते में मिल ही जाएगा, जैसा कि मंगलवार बुधवार तक का मैंने न्यूज भी बताया था प्रीवियस वीडियो में, संकेत मिल गया है। और बिटकॉइन का जब ईटीएफ आएगा तो ऑब्वियसली बिटकॉइन तेज़ी से भागेगा और बिटकॉइन के पीछे पीछे पूरे अल्ट कॉइन भागेंगे, Shiba Inu भी भागेगा। तो एक बड़ा मौका है कि आपके पास ट्वेल्व परसेंट का प्रॉफिट बुक करने के लिए यहीं से।
अभी आप सोच रहे हैं कि यार मैं अगर यहाँ पर बाइंग करूँगा या होल्डिंग रखूँगा तो और नीचे गिर गया तो क्या होगा कॉइन, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। कॉइन देखिए यहाँ से इसने जब जीरो खोई थी ना, तो ऑब्वियसली यार एक यहाँ पर मनोवैज्ञानिक प्रेशर पड़ा था और उस वजह से कॉइन नीचे की तरफ गया था, क्योंकि यार जीरो अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। यहाँ पर एक सपोर्ट क्रिएट हो रहा था। मैंने कई वीडियो में आपको बताया कि यहाँ से एक यहाँ ट्रेड लाइन को फॉलो कर रहा था और इस वजह से यहाँ पर मार्केट नीचे गया। वो आपको एक जीरो खत्म होने तक ही दिखेगा, इसके बाद नीचे कितना जाएगा और जाएगा तो क्या मतलब है, क्योंकि बिटकॉइन का हाल्विंग आना है, इसके बाद बिटकॉइन की हाल्विंग जो आएगी वो एक बड़ा हाल्विंग के बाद बड़ा बिटकॉइन पंप करने वाला है, क्योंकि हाल्विंग अप्रैल में आएगी तो ऑब्वियसली अप्रैल में, और इधर देखो तो जनवरी में स्पॉट ईटीएफ, दोनों के कारण बिटकॉइन बढ़ेगा तो ऑब्वियसली shiba inu आपको पता है उसके पीछे पीछे चलता है, तो ऑब्वियसली बढ़ेगा, तो एक मौका है आपके पास। अच्छा, एक और न्यूज अगर आप देखेंगे तो आप अगर आप अभी भी समझदार नहीं हुए तो देख सकते हैं 3.74 मिलियन एड्रेस यहाँ पर बेसिकली एक मोमेंट बना रहे हैं शिबा में, यानी कि 3.74 मिलियन जो एड्रेस है वो पार कर लिया है shiba inu ने। इस टाइम जब मार्केट नीचे की तरफ जा रहा है। अगर इस खबर को मैं विस्तार से बताऊं तो ऐसे नए एड्रेस यहाँ पर आए हैं shiba inu में जो कि शिबा को ट्रेड कर रहे हैं, शिबा में इन्वेस्ट कर रहे हैं। अब वो क्यों आए हैं, वो एक यहाँ से देखिए चीज़ें अपने आप में अगर बहुत सारी बातें होती है, नए एड्रेस का आना मतलब shiba inu की प्राइस गिरी है, उसका पूरा फ़ायदा उठाने के लिए यहाँ पर लोग आए हुए हैं। तो कुल मिला के एक अच्छी रैली यहाँ से देखने को मिलेगी, क्योंकि ये लोग आए हैं तो कुछ तो यहाँ पर चीज़ें होना है आगे भविष्य में। अगर मैं इनकी बताऊँ तो इस लास्ट सेवन डेज़ या एक दो दिन में ही बताऊँ तो लगभग 1500 से भी ज़्यादा नए अकाउंट्स shiba inu को ट्रेड कर रहे हैं, जो न्यू है, जो मार्केट में पहली बार आए हैं क्रिप्टो में, उसमें से 1500 अकाउंट shiba inu में ट्रेड कर रहे हैं। एक डेटा पता पड़ा है जिसमें कॉइन मार्केट कैप से कि ऐसे 1.23 मिलियन ऐसे अकाउंट्स है जिनके पास जीरो डॉलर से लेके एक हज़ार डॉलर के बीच शिबा टोकन है। ठीक है, इसके बाद लगभग ऐसे एक लाख अकाउंट्स है, ठीक है, जिनके पास एक ला एक हज़ार डॉलर से लेके हंड्रेड के डॉलर तक, यानी कि एक लाख डॉलर तक की सीमा के टोकन रखे हुए हैं। ऐसे कितने अकाउंट हैं? एक लाख अकाउंट है। ठीक है, और लगभग 2000 ऐसे अकाउंट हैं जिनके पास एक लाख डॉलर से भी ज़्यादा के मूल्य के शिबा टोकन ऑलरेडी स्टोर है। तो अब आप समझ सकते हैं कि कितनी बड़ी लोग यहाँ पर स्टोर करके बैठे हुए, कितनी बड़ी मात्रा में शिबा को यहाँ पर कलेक्ट करके बैठे हैं। एक 12% का प्रॉफिट आपको सीधा सीधा अभी सात दिन में मिलेगा।
हाल्विंग इसके बाद आएगी, इसके बाद बिटकॉइन का ईटीएफ आएगा, चीज़ें अपने आप सीधी सीधी दिशा में जा रही है, सब कुछ ठीक रहा तो ऑब्वियसली एक बड़ी रैली Shiba Inu में भी आपको देखने को यहाँ से मिल सकती है। बशर्ते आपको थोड़ा पेशेंस, ये डर को काबू करना पड़ेगा, चीज़ों को थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। देखिए क्रिप्टो मार्केट इंतज़ार का ही पैसा देता है, वेट करने का ही पैसा देता है। अगर आपके अंदर पेशेंस नहीं है तो क्रिप्टो मार्केट आप लोगों के लिए नहीं है। अगर आप देखेंगे रेगुलर बेस पर अगर पेशेंस रखा तो एक बड़ा प्रॉफिट यहाँ से आपको मिल सकता है। Shiba Inu बेसिकली अभी अनिश्चितता की स्थिति में है। विशेष तौर पर Shiba Inu में एक और यहाँ पर कहा जा रहा है जिसके बारे में यहाँ पर एक बूस्ट के बारे में मैंने बताया नहीं, जो दे सकता है बूस्ट वो है Shiba Inu की जो है बर्निंग। अगर मैंने कल के वीडियो में आपको एक पॉइंट बताया था जिसमें 9.25 ट्रिलियन शिबा टोकन बर्निंग करने का एक बड़ा यहाँ पर प्लान रखा गया है इस मंथ में, जो कि ऑफिशियली स्टेटमेंट था लगभग टीम का, इनकी शिबा टीम का। तो अगर आप सोचिए 589 ट्रिलियन शिबा टोकन में से 10 लगभग एक हम एवरेज माने तो 10 ट्रिलियन शिबा आउट होते हैं, तो एक बड़ी यहाँ से सफलता हासिल होगी Shiba Inu को सप्लाई को कम करने की दिशा में, जो कि कहीं ना कहीं एक अच्छी चीज़ है। यहाँ से प्राइस नीचे जा रही है, एक मौका है, व्हील्स भी एंट्री यहाँ पर ले सकते हैं, क्योंकि प्राइस ऑब्वियसली कभी ना कभी एक जीरो किल करेगी, किल करेगी तो यहाँ से बारह परसेंट का ये प्रॉफिट, इसके बाद किल करेगी तो लगभग दस परसेंट का वो प्रॉफिट, बीस से तीस परसेंट का प्रॉफिट यहाँ से मिल गया। इसके बाद बिटकॉइन के हाल्विंग स्पॉट ईटीएफ और उसके बाद बर्निंग टेन टेन ट्रिलियन की बर्निंग, बहुत सारी चीज़ें हैं एक साथ जो Shiba Inu को एक बड़ा बूस्ट निकाल के दे सकती है। तो वेट करने का पैसा कमाना है तो Shiba Inu में होल्ड रखिए, काफ़ी अच्छी चीज़ें आएगी भविष्य में। थोड़ा सा यहाँ पर आ, संकेत थोड़े से डरावने जैसे है, जहाँ से हम थोड़ी घबराहट भी मार्केट में, उत्सुकता भी है मार्केट में, लेकिन इंतज़ार करिए, एक अच्छी निरंतर आपको रुझान देखने को मिलेंगे। एक अच्छी चीज़ अंत में कहते हैं ना कि भले ही सब कुछ गड़बड़ रहे लेकिन अंत अच्छा ही होता है, तो बस वही चीज़ें हैं Shiba Inu में भी। खैर I hope video को वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए उन लोगों के पास जो Shiba Inu में अभी सोच रहे हैं कि क्या बेच दूँ, Shiba Inu सेल कर दूँ, तो उन लोगों तक ये वीडियो पहुंचाइए प्लीज़ थोड़ा सा यार, क्योंकि बड़े लॉस से बच सकते हैं वो लोग और बड़े प्रॉफिट से वंचित भी रह सकते हैं अगर सेल कर दिया तो। दूसरी बात, यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही अपडेट पाने के लिए, अन्यथा आपको बहुत ज़्यादा लेटेस्ट न्यूज़ कभी मिलेगी नहीं। ठीक है, नमस्कार।